Hello students, मेरा नाम है श्वेता। स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल lucknow learning में। लिसनर्स, आज के इस वीडियो में हम बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के एक और टॉपिक partnership के बारे में जानेंगे कि partnership यानी कि साझेदारी होती क्या है। सो, partnership यानी साझेदारी की बात करें सो लिसनर्स, एक इसका पहले ही फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में मैंने बताया था कि बहुत सारे टाइप उसके टाइप्स होते हैं, बहुत सारे फॉर्म्स हैं, यानी जैसे सोल प्रोप्राइटरशिप हो गया, partnership हो गया, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली हो गया आपका, सो, और भी होते हैं जैसे कि कंपनी हो गया। सो लिसनर्स, और लिमिटेड लायबिलिटी partnership, तो काफी सारी चीजें होती हैं इसमें, कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन। सो इसमें वन बाय वन हम डिस्कशन करने वाले हैं। सो, सबसे पहला वीडियो मैंने आपको आप सोल प्रोप्राइटर से रिलेटेड मैंने दे दिया है। अब ये नेक्स्ट वीडियो है आपका partnership से रिलेटेड। आइए जानते हैं क्या होता है। सो, partnership की बात करें, so partnership is a business organisation where two or more individuals, मैंने बताया जहां पर दो या दो से अधिक व्यक्ति manage and operate a business in accordance with the terms and objectives set out in a partnership deed। कहने का क्या मतलब है कि partnership पहली बात तो एक बिजनेस का ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट है जहां पर दो या दो से ज्यादा व्यक्ति क्या करते हैं, मैनेज करते हैं और ऑपरेट करते हैं किसी भी बिजनेस को, किसके अकॉर्डिंग किसके अकॉर्डिंग जो भी terms and objective set out होती हैं, जो भी टर्म्स एंड ऑब्जेक्टिव्स बनते हैं partnership deed में, उसके अकॉर्डिंग क्या करते हैं, मैनेज या ऑपरेट करते हैं। सो, कहने का मतलब है लिसनर्स कि partnership एक ऐसी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है जहां पे दो या दो से ज्यादा लोग मिल करके क्या करते हैं, किसी बिजनेस को रन कराते हैं according to the partnership deed। जो भी partnership deed में लिखा होगा आपका, उसके अकॉर्डिंग वो लोग जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं उसको फॉलो करते हैं। सो लिसनर्स, ये रही partnership deed की जो आ, कह सकते हैं partnership deed के बारे में भी अगर आपको अलग से वीडियो चाहिए होगा तो कमेंट में जरूर बताइएगा। फिलहाल मैं partnership की बात कर लूँ तो लिसनर्स, इसका अब नेक्स्ट बात करते हैं हम types of partnership, कितने तरीके का partnership होता है। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, तीन तरीके का मैंने डिस्कशन किया है। पहला होता है जी पी यानी जनरल partnership. अब ये क्या होता है, इसमें जितने पार्टनर्स होते हैं वो मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज को शेयर करते हैं, बिजनेस की जो भी लायबिलिटी बनती है उसको शेयर करते हैं इक्वली, तो वो होता है जनरल partnership. नेक्स्ट होता है हमारा लिमिटेड partnership. लिमिटेड partnership का क्या मतलब होता है, इसमें दोनों इंक्लूड होते हैं लिसनर्स, जनरल भी और लिमिटेड पार्टनर भी। तो जनरल पार्टनर्स मैंने बताया कि जो बिजनेस को मैनेज करे और उसकी अनलिमिटेड लायबिलिटी को भी देखता है, और लिमिटेड partnership वो होता है जो बिजनेस में इन्वेस्ट करता है और उसकी जो have limited liability, liability limited to their investment, और जितना इन्वेस्टमेंट करता है उतनी ही उसकी लायबिलिटी भी बनती है, तो उसको कहते हैं लिमिटेड partnership. नेक्स्ट आता है हमारा लिमिटेड लायबिलिटी partnership. अब ऐसा partnership जिसकी लायबिलिटी ही लिमिटेड है, उसको वो कौन से partnership होते हैं, वो कौन सी partnership होती है। सो लिसनर्स, इसमें बात करें similar to a general partnership but with the limited liability for all partners। ये जनरल partnership के समान होता है लेकिन इसमें जो पार्टनर्स होते हैं उनकी लिमिटेड लायबिलिटी होती है। इसका क्या कहने का मतलब है कि पार्टनर्स पर्सनली रिस्पॉन्सिबल नहीं है बिजनेस को डेट और लायबिलिटीज को पूरा करने के लिए, तो ये चीज लिमिटेड लायबिलिटी partnership में कही गई है। लिसनर्स, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जैसे सोल प्रोप्राइटरशिप में एक सिंगल ओनर चलाता है बिजनेस को, जैसे कि आपने देखा होगा कि हम क्या करते हैं कि जैसे आपने जूस का जूसर का शॉप देखा होगा या फिर किराना स्टोर देखा होगा, तो ये सब सोल प्रोप्राइटरशिप के एग्जाम्पल मैंने आपको बताया थे। लेकिन partnership में क्या होता है, जैसे कि आप देखते हैं जैसे स्कूल कॉलेज हो गया, जैसे दो पार्टनर मिल करके रन करा रहे हैं तो उसी को हम बेसिकली partnership कहते हैं, जहाँ पर दो लोगों की साझेदारी होती है, जहाँ पर दो लोग मिल करके कोई काम को स्टार्ट करते हैं, उसी चीज को partnership कहा जाता है। So I hope you all can understand. Listeners, video अच्छी लग रही हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जरूर जुड़े, वहां पर आपको बीकॉम से रिलेटेड सारे पीडीएफ फ्री में अवेलेबल करा दिए गए हैं और जो भी अभी नेक्स्ट आएंगे वो सब भी अवेलेबल करा दिए जाएंगे फर्स्ट टू सिक्स सेमेस्टर तक। तो आप वहां पर ज्वाइन हो सकते हैं लिसनर्स। और चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लें ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। इससे हमें भी मोटिवेशन मिलती है लिसनर्स, ताकि हम आपके लिए नए नए वीडियोस लाते रहें। बात करते हैं नेक्स्ट, यानी कि partnership के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, क्या क्या विशेषताएं होती हैं। विशेषताओं से लिसनर्स देखिए, जो आप डेफिनेशंस में पढ़ते हैं, जो आप मीनिंग में पढ़ते हैं, उसी चीज को विशेषताओं में उठा करके पॉइंट में बना करके डाल दिया जाता है। तो देखिए कैसे ओनरशिप, पहले मैंने क्या बताया कि partnership एक ऐसी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है जो दो या दो से ज्यादा इंडिविजुअल्स काम करते हैं। जैसे कि देखिए वे टू और मोर इंडिविजुअल्स। देखिए इसी में क्या होता है कि जब भी आप कोई भी बुक या कुछ भी देखेंगे तो उसमें उसी चीज को उठा करके कैरेक्टरिस्टिक्स में डाल दिया जाता है, जहाँ पे दो या दो से ज्यादा इंडिविजुअल मिल करके काम करते हैं। जैसे मैंने आपको स्कूल कॉलेज का एग्जाम्पल दिया, या फिर कोई भी ऐसा बिजनेस आप चलाना चाहते हो, जैसे आजकल तो ज्यादा फेमस है लाइब्रेरी का, उसमें बिजनेस जो होता है उसमें काफी सारे बच्चे पढ़ने जाते हैं, तो उसमें भी दो लोग partnership करके अपना खोल सकते हैं। सो ये बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं लिसनर्स partnership के। नेक्स्ट आता है हमारा कंट्रोल। कंट्रोल यानी कि shared control based on the partnership agreement. अगर मान लीजिए आप अकेले हैं, जैसे एक सोल प्रोप्राइटरशिप में मैंने बताया था, अगर आप अकेले हैं तो आप खुद ही अपना सारा कंट्रोल कर रहे हैं बिजनेस को। लेकिन यहाँ पर आप दो लोग हो गए, जब भी ये दो से दो से ये ज्यादा भी हो सकते हैं, तो इसमें क्या है कि आपका कंट्रोल शेयर हो जाता है, यानी कि अब सबका कंट्रोल है उस बिजनेस पर, सब लोग चाहेंगे तभी एक डिसीजन ले पाएंगे। सो ये चीज होती है। नेक्स्ट आता है liability, varies by type, unlimited for general. It depend करता है कि किस तरीके का पार्टनर है तो उस हिसाब से लाइबिलिटी बनेगी। नेक्स्ट आता है taxation, profit are passed through partners and tax as personal income. Profit pass कर दिया जाता है पार्टनर्स को और पर्सनल इनकम के तरीके इसमें टैक्सेशन लगता है। नेक्स्ट आता है फॉर्मेशन, गठन, रिक्वायर्स अ partnership एग्रीमेंट। देखिए जब भी अगर आपको कुछ भी आपको ओपन करना है partnership में तो आपको क्या एग्रीमेंट की जरूरत पड़ती है, क्योंकि देखिए कब सामने वाला इंसान पलट जाए हम कह नहीं सकते। सो, इसलिए एक partnership एग्रीमेंट बनती है, उसके तहत हम इसका फॉर्मेशन करते हैं। कंटिन्यूटी क्या होता है, may be affected by the death और withdrawal of a partner unless otherwise agreed. मतलब ये इफेक्ट करता है अगर किसी पार्टनर की डेथ हो जाती है या फिर कोई पार्टनर छोड़ कर चला जाता है, जब तक ये सारी चीजें लिखी ना हो, तो कंटिन्यूटी भी इसमें है। सो, ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं लिसनर्स, I hope आपको समझ में आ गया होगा।
नेक्स्ट बात कर ले एडवांटेजेस की, क्या क्या फायदे हैं अगर partnership आप करते हैं, partnership से अगर कोई बिजनेस चला रहे हैं तो। सबसे पहला इजी फॉर्मेशन, इसको आ, क्या करना, गठन करना बहुत ही आसान होता है, सिंपल होता है, ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं होता है। मिनिमम रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करके आप ओपन कर सकते हैं। कंबाइंड रिसोर्सेज, यानी कि पार्टनर्स अब दो से दो दो है या फिर दो से ज़्यादा पार्टनर है तो इसी बात है एक के पास अपनी काफ़ी सारे रिसोर्सेज होंगे, कैपिटल होंगे, दूसरे के पास भी होंगे, सब अपना मिला उला करके काम करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, यानी कि रिसोर्सेज भी ज़्यादा होंगे, स्किल्स भी। देखिए अब दो से ज़्यादा लोग हैं या दो लोग हैं तो सबकी अपनी अपनी पास स्किल होती है, अपनी अपनी नॉलेज है, तो उसके बेसिस पर काम करेंगे, अपने बिजनेस के पोटेंशियल को एनहेंस करेंगे। नेक्स्ट आता है हमारा शेयर्ड डिसीजन मेकिंग। अब मैंने बताया लिसनर्स कि यहाँ पे दो या दो से ज्यादा पार्टनर है तो जाहिर सी बात है आप अकेले तो डिसीजन नहीं ले सकते, तो क्या होता है इसमें सब सब मिल करके डिसीजन लेते हैं, तभी एक बेटर डिसीजन या प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, जो भी होता है। तो कोलैबोरेटिव अप्रोच होता है उनके बीच में, जिसकी वजह से उनका डिसीजन काफी अच्छा होता है और प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाता है। नेक्स्ट आता है हमारा टैक्स बेनिफिट, तो प्रॉफिट टैक्स किया जाता है पर्सनल इनकम के तरीके, इसमें डबल टैक्सेशन अवॉइड होता है। नेक्स्ट आता है फ्लेक्सिबिलिटी, लचीलापन कह सकते हैं कि partnership को अडॉप्ट किया गया partnership नीड्स एंड प्रेफरेंसेस के अकॉर्डिंग, पार्टनर्स के जो भी नीड्स एंड प्रेफरेंसेस है उसके अकॉर्डिंग। नेक्स्ट आता है हमारा डिसएडवांटेज, यानी कि क्या क्या डिसएडवांटेज हो सकते हैं अगर partnership आप करते हैं तो। सो, पहला है अनलिमिटेड लाइबिलिटी। अनलिमिटेड लाइबिलिटी यानी general partnership are personally liable for business debt and obligations. Unlimited liability होती है इसमें, जो भी जनरल पार्टनर्स होते हैं पर्सनली लाइबल हो जाते हैं किसी बिजनेस का कोई भी भार हो, ऑब्लिगेशन हो, उसको चुकाने के लिए, डेट पूरा करने के लिए। सो, ये अनलिमिटेड लाइबिलिटी इसमें सबसे कह सकते हैं कि डिसएडवांटेज एक होता है इसका। नेक्स्ट आता है प्रॉफिट शेयरिंग। प्रॉफिट क्या होता है, अगर आपको प्रॉफिट हुआ, जैसे सोल प्रोप्राइटरशिप में था, प्रॉफिट हुआ तो आप अकेले ही प्रॉफिट के मालिक हो, लेकिन यहाँ पर क्या होता है क्योंकि आप ज्यादा पार्टनर्स हैं तो सबको आपको शेयर करना ही पड़ेगा, प्रॉफिट शेयर हो जाता है पार्टनर्स के बीच में, जिसकी वजह से डिस्प्यूट भी, झगड़े लड़ाई सारी चीजें होती हैं। नेक्स्ट आता है डिसएग्रीमेंट। डिसएग्रीमेंट का क्या मतलब है, conflict between partners can arise potentially harming the business. अगर मान लीजिए दो पार्टनर्स किसी चीज पर एग्री नहीं होते हैं या फिर उनके बीच में कॉन्फ्लिक्शन हो जाती है, मिस्टेक्स, कोई से भी तरीके का मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाता है, ये लड़ाई झगड़े जो भी हो जाना, कोई भी बात से अगर दोनों सहमत नहीं हो रहे हैं तो ऑटोमेटिकली उसके बिजनेस पर इफेक्ट पड़ेगा। तो ये होता है एक सबसे बड़ा इस, ये भी डिसएडवांटेज कह सकते हैं लिसनर्स, तो partnership में ये चीजें होती हैं। नेक्स्ट आता है लिमिटेड कंटिन्यूटी। कंटिन्यूटी लिमिटेड होती है, यानी बिजनेस डिसरप्टेड हो सकता है। अगर मान लीजिए बंद भी किया जा सकता है, अगर एक पार्टनर छोड़ के चला गया, दूसरा पार्टनर हैंडल नहीं कर पा रहा है, या फिर कुछ भी, एक पार्टनर की डेथ हो गई या वो कैपेबल नहीं है, तो बहुत सारी जो चीजें होती हैं, तो इसकी वजह से आपकी बिजनेस पर इफेक्ट पड़ता है। तो इनकैपेसिटेटेड की वजह से या डाइस की वजह से भी प्रॉब्लम आती है। नेक्स्ट आता है, तो लिसनर्स I hope ये फोर्थ पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा, कोई भी डाउट नहीं होगा। कोई भी अगर प्रॉब्लम होती है फिर कुछ भी तो आप मुझे मैसेज करके बता सकते हैं। लिसनर्स वीडियो में अपना रिव्यू जरूर दीजिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। सो लिमिटेड कंटिन्यूटी मैंने आपको बता दिया कि डिसरप्टेड हो जाता है अगर पार्टनर छोड़ के चला जाता है तो, या फिर कुछ भी कैपेबल नहीं है रहता है।
तो कुछ ही भी किसी भी कारण से आपकी कंटिन्यूटी पे असर पड़ता है। नेक्स्ट आता है कॉम्प्लेक्सिटी इन मैनेजमेंट। मैनेजमेंट में भी कॉम्प्लेक्सिटी होती है। कहने का क्या मतलब है, decision making can be slower and more complex due to the need for consensus. देखिए, मैंने आपको बताया कि दो या दो से ज्यादा पार्टनर होने की वजह से या पर्सन होने की वजह से बिजनेस में क्या होता है, डिसीजन मेकिंग स्लो हो जाता है। अब आप अगर आप किसी चीज के अगर आप इकलौते मालिक हैं तो आप किसी भी किसी भी टॉपिक पर या फिर कोई भी ऐसी प्रॉब्लम अराइज हो जाती है तो आप डिसीजन अकेले ले सकते हैं, उसमें आपको किसी से पूछने बाछने की जरूरत नहीं है। अब क्या होता है partnership में, क्या है, अब आपको वेट करना पड़ेगा कि वो पार्टनर क्या कहेगा, उस पार्ट पे रेडी होगा कि नहीं होगा, तो डिसीजन मेकिंग इससे क्या होता है, स्लो हो जाता है, बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स भी हो जाता है कंसेंसस की नीड की वजह से। सो I hope आपको डिसएडवांटेज भी क्लियर हो गए होंगे। लिसनर्स, वीडियो अच्छी लगे तो do like, share and subscribe and comment में जरूर अपना रिव्यू दीजिएगा वीडियो कैसी लगी। Thanks for watching.